गुम्ला के चैनपूर में संदिक परस्थितियों में एक फादर का शव कुमे से मिला है मांडर के पुर्वविधायक बंधू तिर्की ने आज चैनपूर पहुचकर और फादर रजत एकका को शद्धांज लेती बंधू तिर्की ने पारिस के लोगों के साथ बैठा कर पूरे मामले की जानकारी नी और घटना स्थल का मुआयना किया अकबार के माध्यम से जन परत्रदी होने के नाते लोगों को उमीद भी रहती है हम लोगों से लिखे लोगों का इसलिए पूरी जानकारी लेने के लिए आए प्रासासनिक रूप से भी जानकारी लेना है और आम लोगों से भी अखिर मामला क्या हुआ कैसे हुआ अब प्लिस प्रासासन उसमें जांच कर रही है हमको लगता है जो भी मामला होगा कुछ दिन के बाद में सामने आही जाएगा सच है तो दिखेगा